हेलो गाइस, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आइए मैं आज आपको Office 365 में कुछ फंक्शन जो है वो बिल्कुल अवेलेबल है और ऐड हो चुके हैं। आइए आज हम उसी के बारे में बात करते हैं। आप मेरी स्क्रीन में देख सकते हैं 14 new function in Office 365। अब वो क्या है, आइए मैं आपको स्टेप टू स्टेप करके बताऊंगा, सभी के बारे में बताऊंगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा और इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, आप मेरी स्क्रीन में देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 14 फंक्शन लिखे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले चलते हैं textsplit. आप देख सकते हैं textsplit. ठीक है, अब मेरे पास जो डेटा सेट है, हो सकता है आपके पास डिफरेंट डेटा सेट हो, आपके पास सिचुएशन भी आए हो, आपके पास नेम दे रखे हैं, आपको उसमें first name, middle name, last name निकालना है। तो आप क्या करोगे, आप लेफ्ट का यूज करोगे, मिड का यूज करोगे और राइट का यूज करोगे। आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूं एक ही फंक्शन से आप ये कर सकते हैं। ठीक है, उसके लिए आपको करना क्या है, टी ई एक्स टी, ये देखिए textsplit. ठीक है, इसमें जो पैरामीटर्स है, सबसे पहले कह रहा है टेक्स्ट, यही सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेकंड पैरामीटर कह रहा है कॉलम डिलीमीटर, यहां पर मेक श्योर कीजिएगा जो डिलीमीटर होना चाहिए सारे टेक्स्ट में जो डिलीमीटर है वो क्या है, स्पेस। आप देखिएगा अजय के बाद स्पेस है, फिर सिंह, फिर स्पेस, फिर रौतेला। ठीक है, तो आपको क्या देना है, quotation open space quotation close, बस। अब बाकी की जो पैरामीटर्स है वो ऑप्शनल होते हैं, आप उसको यूज करें या ना करें। ठीक है, ब्रैकेट क्लोज, बस। जैसे आप इंटर प्रेस करते हो ये देखिएगा automatic first name, middle name, last name automatic आ गया। इसी फॉर्मूले को एक काम कर लीजिएगा, नीचे तक ड्रैग कर लीजिएगा। आप एक ही फॉर्मूले से देखिएगा जिनका मिड नेम है वो मिड नेम आ गया है, जिनका लास्ट नेम है वो लास्ट नेम में शो कर दिया है। ठीक है, तो है ना एक कमाल का फंक्शन। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, इससे हमें काफी मोटिवेशन मिलती है। ठीक है, सेकंड के चलते हैं टेक्स्ट बिफोर, इसका नाम है टेक्स्ट बिफोर। सबसे पहले आप डेटा को रीड कर लीजिएगा, आई लिव इन इंडिया। ठीक है, टेक्स्ट बिफोर टाइप करते हैं टी ई एक्स टी बिफोर। जैसे ही आप टाइप करोगे सबसे पहले टेक्स्ट में ये सेलेक्ट कर लीजिएगा। डिलीमीटर क्या है आपका, इस समय स्पेस है। आप देखिएगा हर वर्ड के बाद एक स्पेस है। ठीक है, हो सकता है डिलीमीटर आपके पास कुछ भी हो, कॉमा हो या हाइपन हो, कुछ भी हो। ठीक है, तो यहां पर आप स्पेस दीजिए। ठीक है, अब ये कह रहा है इंस्टेंस नंबर। अब यहां पर आपको ये डिफाइन करना होगा कि किस नंबर से पहले के टेक्स्ट चाहिए, क्योंकि यहां पर बात हो रही है टेक्स्ट बिफोर। लेट सपोज अगर आप यहां पर 2 टाइप करते हैं तो ये रीड करेगा जहां पर दूसरा स्पेस है उससे पहले का टेक्स्ट आपको मिल जाए। एक काम करते हैं, बाकी के फंक्शन जो है वो आप यूज भी कर सकते हैं, नहीं भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर। ये देखिएगा जो दूसरे से पहले कैरेक्टर है वो आ गया है आई लिव। आप यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं, 2 को आप यहाँ पर 3 भी कर सकते हैं।
ये देखिए आई लिव इन, उससे पहले के वर्ड आ गए, ठीक है। टेक्स्ट आफ्टर, ये एज इट इज सिमिलर है, यहाँ पर लिखते हैं टेक्स्ट आफ्टर, ठीक है। टेक्स्ट में यही आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, डिलीमीटर पे स्पेस और आपको इंस्टेंस नंबर, ये कह रहा है कि इस इंस्टेंस नंबर के बाद वर्ड चाहते हैं। मैं चाहता हूं एक स्पेस, दो स्पेस, तीन स्पेस, तीन यहाँ पर टाइप करता हूं, तीन के बाद आ जाए, ठीक है। तो तीन के बाद आया इंडिया, ठीक है, समझ गए फंक्शन को। अब चलते हैं very important function V stack. अब वी स्टैक करता क्या है आप देख सकते हैं, आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर टेबल लिया है, ठीक है, एक टेबल, दो टेबल, ठीक है। यहाँ पर मैं यूज करता हूँ वी स्टैक। वी स्टैक गया, एरे में ये सेलेक्ट कर लीजिएगा, एरे टी को ये सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर। ये देखिए जैसे आप इंटर प्रेस करोगे ये देखिएगा ए बी सी डी, ये दोनों की दोनों टेबल कंबाइन हो गई है और एक ही में आ गया है, ठीक है। अगर आपके पास मल्टीपल टेबल हो उन, उनको भी आप रेंज यहाँ पर दे सकते हैं। रेंज वन में ये सेलेक्ट कर लीजिएगा, रेंज टू में ये सेलेक्ट कर लीजिएगा, रेंज थ्री में एरे में ये सेलेक्ट कर लीजिएगा, तो वो दे देगा। आप इसके हेडर के नाम भी अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर नेम, रीजन, सेल्स है, तो मैं कॉपी पेस्ट यहाँ पर कर सकता हूँ। ये क्लियर हो गया आपको। H stack as it is similar है। वी स्टैक का मतलब है वर्टिकल, एच स्टैक का मतलब है हॉरिजॉन्टल, ठीक है। आप फंक्शन के नाम से ही पता कर सकते हैं। लेट सपोज यहाँ पर लिखते हैं एच स्टैक, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि हॉरिजॉन्टली स्टैक करेगा डेटा को। मान लीजिए एरे में कंप्लीट रेंज को सिलेक्ट करते हैं, एरे टू में इस रेंज को सिलेक्ट करते हैं, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर। ये देखेगा जो दो टेबल थी अलग अलग उनको कंबाइन करके उसने एक ही में स्प्लिट कर दिया है, लेकिन वो हॉरिजॉन्टल वे में कर दिया है, ठीक है। ये समझ गए। अब बढ़ते हैं टू कॉल की तरफ, ठीक है। अब टू कॉल क्या करता है, यहाँ पर आप टू कॉल लिखिए, ठीक है। एरे में आप दोनों रेंज को सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर। इसने दोनों रेंज में जो डेटा है वो एक ही कॉलम में डेटा आपको दे दिया है, ठीक है। और काफी यूजर ये भी सोच रहे होंगे जैसे वन फाइव, हमें ऐसा नहीं चाहिए। देखिए आप वन फाइव, फिर टू सिक्स, फिर थ्री सेवन, फिर फोर एट, हमको कॉलम के हिसाब से चाहिए वन टू थ्री फोर, फिर फाइव सिक्स सेवन एट। तो उसके लिए आप इसी फंक्शन में यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमने इतना ही सेलेक्ट किया था, आप सभी को मालूम होगा जो बाकी पैरामीटर्स होते हैं ये ऑप्शनल है, लेकिन अभी हम यूज करते हैं। दूसरा पैरामीटर कह रहा है इग्नोर, ब्लैंक भी है, एरर्स भी है, ब्लैंक एंड एरर्स है। एक काम करता हूँ, ब्लैंक को एरर करता हूँ, ठीक है।
अब यहाँ पर स्कैन बाय कॉलम आ रहा है, ठीक है। आपको बताना चाहूंगा बाय डिफॉल्ट जो होता है वो रो में सेलेक्ट होता है। आप एक काम कर लीजिए, यहाँ पर कॉलम के हिसाब से कंबाइन कर लीजिएगा, ब्रैकेट क्लोज एंड इंटर। ये देखिएगा आपका काम हो गया। One two three four, one two three, पहले उसने एक कॉलम को ले लिया, फिर डेटा नहीं है, फिर दूसरे कॉलम को ले लिया, ठीक है। यही आपको चाहिए था, समझ गए आप। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट फंक्शन की तरफ, टू रो, ठीक है। अब बढ़ते हैं टू रो की तरफ। टू रो एरे में आप दोनों रेंज को सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये ऑप्शन ये ऑप्शन भी सिलेक्ट करते हैं आप। रो इस समय बाय डिफॉल्ट होती है, कॉलम को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये देखिएगा वन टू थ्री फोर, इस समय रो में आपको डेटा दे दिया। जो पहले का फंक्शन था उसमें कॉलम में दे दिया, इस समय रो में दे दिया। एक ही रो में आपको डेटा दे दिया है। जैसे आपने यहाँ पर कंडीशन दी है उसी के हिसाब से one two three four, one two three four, then five six seven eight, five six seven eight, ठीक है। ये क्लियर हो गया। फिर आता है रैप कॉल्स, ठीक है। अब ये क्या करता है, चलिए बढ़ते हैं, यहाँ पर लिखते हैं रैप कॉल्स, ठीक है। पहला कह रहा है कि वेक्टर, वेक्टर में एक काम कर लीजिएगा, पूरी रेंज को सेलेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट पैरामीटर कह रहा है रैप काउंट, आप कहां से डेटा लेना चाहते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। हो सकता है आपके पास डेटा कुछ और हो। अब मुझे मालूम है ये जो कंप्लीट जो मैंने डेटा सेलेक्ट किया है यहाँ पर 80 तक, ये नेम है, ये रीजन है, ये सेल्स है, फिर ये रिपीट हो रहा है, तो मुझे मालूम एक दो तीन, तो यहाँ पर आप तीन टाइप कर दीजिएगा। देन लास्ट पैरामीटर है पैड विथ, इसको आप छोड़ दीजिए, ये ऑप्शनल है, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर. ये देखिएगा उसने बिल्कुल कंबाइन करके दे दिया। अगर हो सकता है आपके पास एक ही रो में पूरा डेटा है तो आप उसको ऐसे कंबाइन कर सकते हैं। अगर आप मैनुअली करोगे तो काफी टाइम लगेगा, पहले इसको कॉपी करोगे फिर पेस्ट करोगे, फिर इसको कॉपी करोगे फिर पेस्ट करोगे, आपका काम जो है काफी लंबा हो जाएगा। तो आप इजी वे में ये कर सकते हो, ठीक है। एक ही फंक्शन आपने लगाना है और ये बिल्कुल इजी तरीके से हो सकता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं रैप रोज, ठीक है। रैप रो भी सिमिलर है, आप टाइप करते हैं रैप रोज। अब ये क्या करेगा, एक काम कर लीजिए, वेक्टर में वही सेलेक्ट कर लेता हूं, रैप काउंट। अब मुझे मालूम है एक दो तीन, तीन तक तो डेटा आपका सही है, उसके बाद रिपीट हो रहा है एक दो तीन, यहाँ पर आप तीन भी लिख सकते हैं। लास्ट पैरामीटर जो है वो ऑप्शनल है, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर. ये देखिएगा नेम एक साइड आ गया एक कॉलम में, फिर रीजन आ गया, फिर सेल्स आ गया। हेडर नेम भी आप लिख सकते हैं, नेम, रीजन और सेल्स, ठीक है। समझ आ रहा आपको। अब मान लीजिए यहाँ पर आप तीन की जगह अगर दो भी लिखते हैं तो दो तक ही आइडेंटिफाई करेगा वो, लेकिन इसमें डेटा समझ नहीं आ रहा है, तो आप अपने डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पर दे सकते हैं, डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पर रैप काउंट दे सकते हैं, ठीक है। थ्री टाइप करता हूँ, ये देखिएगा डेटा बिल्कुल आ गया वैसे, ठीक है।
अगर गाइज आप सभी को जो फंक्शन मैं बता रहा हूं अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ठीक है। आप चलते हैं चूज कॉल्स की तरफ, ठीक है। तो ये फंक्शन जो है इसको आप अगर रीड करोगे चूज कॉल्स, समझ आ रहा है कि चूज यानी जो भी कॉलम्स हैं आपके सामने आप उसमें चूज कर सकते हैं। फंक्शन लिखते हैं चूज कॉल्स, ठीक है। सबसे पहले एरे में एक काम कर लीजिएगा, कंप्लीट आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर ये कह रहा है कि कॉलम नंबर वन, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर वन टाइप करते हैं, ठीक है। फिर तीसरा पैरामीटर ये रिपीट होता जाएगा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा कॉलम नंबर। यहाँ पर आपको कॉलम चूज करने हैं। तो मैंने एक काम किया, ये चूज कर लीजिए एक, फिर दो, फिर तीन। एक काम कर लीजिएगा, तीन यहाँ पर लिख लीजिए, मुझे इतना ही चाहिए, ठीक है। तो उसने नेम को आइडेंटिफाई कर दिया है और रीजन दे दिया है रिजल्ट में, ठीक है। अगर आपके पास लार्ज डेटा सेट है तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कंडीशन दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर वन थ्री दिया था, फर्स्ट और थर्ड, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, ठीक है। एक काम करता हूं मैं यहाँ पर जाता हूं। अब बढ़ते हैं चूज रोज, ठीक है। एज इट इज सिमिलर है, जैसे आप लिखोगे चूज रोज, ठीक है। रेंज में आप ये सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर रो कह रहा है, ठीक है। मेक श्योर कीजिएगा जो आपने रेंज देके उसी में आपने रोज देना है, ऐसे नहीं कि आप अगर टेन लिखते हैं तो ये क्यों नहीं दे रहा है, ठीक है। लेकिन वो इसको रीड करेगा जो आपने एरे दिया है यहाँ पर। मान लीजिए यहाँ पर मैं फर्स्ट लिखता हूँ तो फर्स्ट का मतलब ये हेडर चाहिए मुझे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर मैं फोर लिखता हूँ तो कितना है, one two three four, C आना चाहिए, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर। ये देखिएगा आ गया बिल्कुल जैसे आपने कंडीशन दी थी, ये आप समझ गए। अब बढ़ते हैं टेक की तरफ। कहने का मतलब है टेक यानी कि कुछ आपने लिया है। आप क्या लेना चाहोगे, फंक्शन लगाते हैं टेक, एरे में कंप्लीट रेंज सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर कह रहा है रोज, अगर आप टेक फंक्शन लगा रहे हैं तो कौन सी रो चाहिए आपको, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ठीक है। तो आप यहाँ पर टू करते हैं तो टू का मतलब होगा कि आप दो रो तक चाहते हैं डेटा, बाकी नहीं चाहते हैं। ब्रैकेट क्लोज। उससे पहले बताना चाहूंगा, ये देखिएगा आप कॉलम जो है वो ऑप्शनल है, आप इसको यूज कर सकते हैं, नहीं भी यूज कर सकते हैं। ब्रैकेट क्लोज देन इंटर। ये देखिए मैंने दो कंडीशन दी थी इसलिए इसने फर्स्ट और सेकंड पिक कर लिया, ठीक है। अब मुझे बॉटम से टू चाहिए तो उसके लिए आपको करना क्या है, एफ टू प्रेस कीजिएगा, यहां पर आप माइनस लगा दीजिएगा, ठीक है। अब समझ आ रहा है सी और डी, ठीक है। अब जैसे कि आपको मैंने बताया था कि ये ऑप्शनल होता है कॉलम, अगर आप कॉलम भी देना चाहते हैं तो आप वो भी दे सकते हैं। Column one column two column, let suppose आप टू देते हैं यहाँ पर, यानी दो कॉलम तक डेटा चाहिए आपको।
तो नेम और रीजन दे देगा, ठीक है। आपको तीन चाहिए तो आपको वहां पर तीन आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको एक ही चाहिए तो वहां पर एक कॉलम लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये समझ आ गया। अब बढ़ते हैं ड्रॉप की तरफ। ड्रॉप सिमिलर है, यानी कि रिमूव कुछ चीज आप करना चाहते हैं, तो एक काम करते हैं, फंक्शन लिखते हैं ड्रॉप, एरे में कंप्लीट रेंज सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर कह रहा है कि किस रो को आप ड्रॉप करना चाहते हैं, पहली रो, दूसरी रो, तीसरी रो, यानी एक काम कर लीजिएगा आप दूसरी यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। अब ये कह रहा है कि कॉलम को आप ड्रॉप करना चाहते हैं, पहले कॉलम को, दूसरे कॉलम को, तीसरे कॉलम को। मैं एक काम करता हूँ, पहले कॉलम को डिलीट करता हूँ, ठीक है। जैसे आप इंटर करते हैं ये देखेगा, आपने कंडीशन क्या दी थी, दो से, यानी कि उसने दो को ड्रॉप कर दिया है। वेस्ट, आप देखिएगा वेस्ट आपने कॉलम में लिया था पहला कॉलम ड्रॉप करने के लिए, तो उसने ड्रॉप कर दिया, यहां से उसने डेटा दिया है वेस्ट देन सेल्स। ये आपको क्लियर समझ आ गया। अब बढ़ते हैं लास्ट फंक्शन की तरफ, expand. अब expand क्या करता है, expand बेसिकली आप ये करता है जैसे कि आप अपने जो डेटा सेट है उसमें कुछ चीज expand करना चाहते हैं, नया हेडर लाना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा सेट काफी छोटा है, नेम है, रीजन है, सेल्स है। लेट सपोज आप यहाँ पर एक इंसेंटिव लाना चाहते हैं, ठीक है, अभी वो पेंडिंग है, तो उसके लिए फंक्शन लिखोगे यहाँ पर expand, ठीक है। अब एरे में कह रहा है कि ये डेटा सेट है मेरे पास, ठीक है। अब ये कह रहा है कि रो, एक रो, दो रो, तीन रो, चार रो, पांच रो, पांच तो है ही, तो एक काम कर लीजिएगा पांच ही लिख दीजिए, ठीक है। इस मंथ पांच ही में काम होगा, नेक्स्ट मंथ हो सकता है कि वो बढ़ के आठ भी हो जाए, दस भी हो जाए, तो वहां पर आप दस लिख सकते हैं। मैंने पांच लिखा। अब कॉलम कह रहा है उस हिसाब से तो हमारे जो डेटा सेट में एक, दो, तीन, अब चौथा हमें एक्स्ट्रा बढ़ाना है, तो आप यहाँ पर चार लिखोगे, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज देन इंटर. बिल्कुल डेटा वैसे ही आ गया जैसे आपको चाहिए था। ये देखिएगा नेम, लेकिन कॉलम में एक, दो, तीन, चार, यहाँ पर एन एन ए क्यों आ गया? इसको अगर स्किप करना हो तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, एफ टू प्रेस कीजिएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया है ये ऑप्शनल होता है, आप इसे यूज करें या ना करें, लेकिन यहाँ पर यूज करना होगा। पैड विथ कोटेशन ओपन कीजिएगा, आप एन ए टाइप कीजिएगा, ठीक है। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे ये देखेगा जहां जहां पर एन ए एरर था वहां पर उसने रिप्लेस कर दिया एन ए, यानी कि ये अभी एक तरीके से कोई भी देखेगा तो उसको ये पता चलेगा अभी नॉट एप्लीकेबल है, इंसेंटिव नॉट एप्लीकेबल है, ठीक है। आप हेडिंग का नाम भी चेंज कर सकते हैं और जो डेटा सेट है वो बता दिया है। और आपको एक और चीज बताना चाहूंगा, अगर हैश एन ए एरर आता है उसको अगर रिमूव करना है तो आप इफ एरर का भी यूज कर सकते हैं, बिल्कुल एज इट इज सिमिलर है, ठीक है। अगर आपने वीडियो यहां तक देख लिया है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, और आपके माइंड में कोई भी सवाल होता है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए है, वहां पर आप दे सकते हैं, जिसका आंसर मैं देने की कोशिश करूंगा। और ये वीडियो जो हो सके वो ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी सीखने का मौका मिले। मिलते जल्द नेक्स्ट वीडियो में।